हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ shruti और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज मैं आपको बहुत एक अच्छी चीज़ बताने वाली हूँ कि डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड्स में बच्चों को अक्सर कंफ्यूजन रहता है कि ये प्रोनाउन के होते हैं, adjective होते हैं या adverb होते हैं। तो आइए आज मिलकर हम इस कंफ्यूजन को दूर करेंगे। शुरू करते हैं। देखिए डब्ल्यू एच फैमिली में कौन-कौन से वर्ड आते हैं, मैं मतलब जो ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। हु आता है, whom, whose, where, when, why, what, which और हाउ। ठीक है, मतलब लगभग इन सभी का हम ज़्यादा यूज़ करते हैं जो डब्ल्यू एच फैमिली में आते हैं। हाउ जो है एच से शुरू होता है, लेकिन फिर भी डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड माना जाता है। डब्ल्यू एच वर्ड के अंदर ही इसको इन्वॉल्व कर लिया जाता है। तो देखिए प्रोनाउन में कौन-कौन से वर्ड आते हैं। प्रोनाउन में हम डब्ल्यू एच वर्ड्स लेंगे, लेकिन प्रोनाउन में एक तरफ तो रिलेटिव प्रोनाउन के लिए आएँगे डब्ल्यू एच वर्ड्स और इंट्रोगेटिव प्रोनाउन के लिए। अपना प्रोनाउंसिएशन भी सही करना, इसको हम इंटेरोगेटिव नहीं बोलते हैं, इसको बोला जाता है इंट्रोगेटिव प्रोनाउन। तो प्लीज़ अपना प्रोनाउंसिएशन भी थोड़ा सुधारना। तो रिलेटिव प्रोनाउन और इंट्रोगेटिव प्रोनाउन दोनों में डब्ल्यू एच वर्ड्स का यूज़ किया जाता है। adjective के रूप में उसका क्या यूज़ होता है, कैसे पता चलेगा। adverbs के रूप में डब्ल्यू एच वर्ड्स का कैसे यूज़ होता है। मतलब सभी डब्ल्यू एच वर्ड्स एक कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं। जो रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में यूज़ होते हैं उसमें आते हैं who, whom, whose, which, that, what, when, why, where. अभी इनके एग्जाम्पल देके आपको समझाऊंगी। ये सब रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में यूज़ होते हैं। प्रोनाउन जैसा कि आपको पता है नाउन की जगह जो काम आता है उसको प्रोनाउन बोला जाता है। संज्ञा की जगह प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम बोला जाता है। तो प्रोनाउन नाउन की जगह काम आता है। और इंट्रोगेटिव प्रोनाउन के अंदर जो प्रश्नवाचक प्रोनाउन होते हैं वो उनमें आते हैं हु, हुम, हुज, वाट और विच। ठीक है, उसके बाद adjectives में कौन-कौन से वर्ड डब्ल्यू एच वर्ड्स आते हैं, हुज, विच, वाट। ठीक है, अब देखिए, आ, उसके बाद adverb में आते हैं व्हेन, वाई, वेयर, हाउ. कैसे पता लगे? adverb तो एक बार छोड़ दीजिए। ठीक है, हम पहले प्रोनाउन वाला चैप्टर देखेंगे। प्रोनाउन का चैप्टर कैसे पता चलेगा कि ये प्रोनाउन है या adjective है, दोनों में ही इसका यूज़ होता है। तो जिस वर्ड के आगे, जिस डब्ल्यू एच वर्ड के आगे वर्ब आ जाए वो होगा प्रोनाउन। ठीक है, जिस भी डब्ल्यू एच वर्ड के आगे वर्ब का यूज़ हो जाए वो होगा प्रोनाउन। ये सबसे मेन बात आपको ध्यान रखनी है। उदाहरण देके समझाऊंगी अभी आपको, थोड़ा रुकिए। और जिस डब्ल्यू एच वर्ड के बाद में नाउन आ जाए वो होगा adjective, क्योंकि नाउन क्या होता है, adjective क्या होता है, adjective होता है विशेषण। जो नाउन की विशेषता बताए, जो संज्ञा की विशेषता बताए वो विशेषण होता है। adjective वो होता है जो नाउन की विशेषता बताए। और इसके जस्ट बाद यदि नाउन का यूज़ हो जाए तो फिर वो adjective हो जाएगा, वो डब्ल्यू एच वर्ड प्रोनाउन नहीं रहेगा।
और इसके अलावा जिसका उत्तर नाउन या प्रोनाउन आए, जिसका उत्तर नाउन या प्रोनाउन आए, वो हमारे प्रोनाउन वाले ये होंगे, इंट्रोगेटिव प्रोनाउंस होंगे। ठीक है, जैसे हु किसने किया, उसका उत्तर कोई पर्सन ही आएगा। हुम किसके द्वारा, किसके ऊपर किया, हुज किसका है, व्हाट क्या, तो इनका आंसर हमेशा है ना नाउन या प्रोनाउन आएगा, इसलिए ये प्रोनाउन के अंदर माने जाएँगे। जबकि adverbs के जो उत्तर आएँगे वो नाउन या प्रोनाउन के अंदर नहीं आएँगे, इसलिए इन चीज़ इन डब्ल्यू एच वर्ड्स को adverbs माना जाता है। आपको क्लियर करेंगे आगे। ठीक है, adverbs में कब आए तो इसका उत्तर समय आएगा, पाँच बजे, चार बजे, यस्टरडे, टुमारो, तो टाइम आएगा इसका आंसर। तो इसलिए इसको व्हेन को क्या माना जाता है, adverb. वाई, वाई हमेशा रीज़न बताता है, कारण बताता है, वहाँ क्यों गए। ठीक है, तो रीज़न में नाउन या प्रोनाउन उत्तर नहीं आ रहा तो ये भी adverb होगा। वेयर, कहाँ गए। ठीक है, हमने ये पढ़ा है कि noun is the name of person, place और थिंग, मान लिया हमने कि पर्सन, प्लेस ऑफ थिंग होता है, लेकिन कहाँ गए तो हम ऐसे ही बोलेंगे ना, in the classroom, to market, to school, हमेशा हम उसके पहले प्रेपोजिशन लगाकर ही यूज़ करेंगे, तो वो फिर नाउन या प्रोनाउन नहीं रहता, वो adverb बन जाता है। तो प्लेस का जब भी आएगा ना तब इसमें वेयर का यूज़, adverb का यूज़ होगा। हाउ कैसे किया, मैनर बताने के लिए ये adverbs के अंदर यूज़ होते हैं। अब इनके कुछ हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे इन एग्जाम्पल्स में देखना, हु गोज़ देयर, वहाँ कौन जाता है। हु के बाद में गोज़ का यूज़ है, मतलब वर्ब का यूज़ है। देखिए हु के बाद में वर्ब का यूज़ किया गया है और वर्ब का यूज़ करते हैं तो वो शब्द क्या होता है, प्रोनाउन होता है। यहाँ पर हु प्रोनाउन है। मैंने आपको इसमें पेज में बताया ना कि जब इनके बाद में वर्ब का यूज़ होता है तो इसका सिंबल ये होता है कि ये प्रोनाउन है। ठीक है, adjective के बाद में नाउन का यूज़ होता है तो पता चल जाता है कि ये वर्ड, ये जो डब्ल्यू एच वर्ड है ये adjective है। आगे देखते हैं next, who teaches you, teaches क्या है, टीचेस भी क्रिया है, वर्ब है, तो वर्ब है तो ये भी प्रोनाउन होगा। इसके जस्ट हु के जस्ट बाद क्रिया आ गई। अब देखिए this is the girl who helped me, ये भी प्रोनाउन है लेकिन ये रिलेटिव वाला प्रोनाउन है, यहाँ प्रश्न नहीं पूछ रहा, यहाँ हु का मतलब क्या है, जो। ठीक है, आपने मेरा जो प्रोनाउन रिलेटिव प्रोनाउन वाला जो वो है ना वीडियो, वो देख लेना अगर आपको रिलेटिव प्रोनाउन पूरा समझना हो तो। ये वही लड़की है जिसने मेरी मदद की थी, तो यहाँ ये रिलेटिव प्रोनाउन हो गया।
और हु के बाद कभी भी डू, डज और डिड का प्रयोग हेल्पिंग वर्ब के रूप में नहीं होता। ये अगर ऐसा कोई सेंटेंस बनता है हु डिड डू दिस या हु डिड गो देयर, तो इनके बाद हेल्पिंग वर्ब के रूप में हु के बाद में कभी भी डू, डज या डिड का प्रयोग नहीं होता। हु के बाद में डायरेक्ट वर्ब का यूज़ होता है तो वो सही रहता है। ठीक है, जैसे हु डिड दैट, यहाँ मेन वर्ब के रूप में हु का डिड का यूज़ हुआ है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में नहीं हुआ। मेन वर्ब के रूप में अगर होता है तो सही है, हेल्पिंग वर्ब के रूप में उसके बाद मेन वर्ब आए तो वो रॉन्ग, वो इसका यूज़ गलत हो जाता है। जैसे हु डिड डू डेथ हो गया, डेथ हो गया तो रॉन्ग हो जाएगा। उसके बाद whose pen is this, whose आया है डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद क्या आ गया, नाउन आ गया, वर्ब नहीं आई तो ये adjective हो जाएगा, ये प्रोनाउन नहीं रहेगा फिर। उसके बाद दूसरा ही इससे ही रिलेटेड सेंटेंस है हुज इज़ दिस पेन, ये जो है ना इसके बाद क्या आ गया, वर्ब आ गया, वर्ब आते ही क्या बन जाएगा, प्रोनाउन बन जाएगा। उसके बाद विच पर्स इज़ योर्स, कौन सा पर्स है तुम्हारा, तो यहाँ पर ये adjective होगा क्योंकि विच डब्ल्यू एच वर्ड के बाद क्या आया, नाउन आ गया, तो ये adjective है, नाउन की विशेषता बता रहा है ये। और जबकि इसमें देखिए which is your purse, which के बाद डायरेक्ट हेल्पिंग वर्ब आ गया, हेल्पिंग वर्ब आते ही वो प्रोनाउन बन जाएगा। यहाँ डब्ल्यू एच वर्ड प्रोनाउन है। Where are you going, where जगह पूछ रहे हैं ना, तो हम क्या आंसर देंगे, I am going to market, I am going to school, to लगाकर उसका आंसर देंगे, टू लगाकर जगह का नाम बताएंगे, तो ये क्या हो जाएगा, ये एडवर्ब डब्ल्यू एच वर्ड हो जाएगा। वाई आर यू वीपिंग, तुम क्यों रो रहे हो, इसका उत्तर आ, कोई नाउन या प्रोनाउन नहीं आएगा, इसका उत्तर क्या आएगा, इसका उत्तर आएगा कोई रीज़न बताएगा वो, ठीक है, तो रीज़न जो बताएगा वो आंसर आएगा, तो ये भी एडवर्ब होगा। आगे देखते हैं, I know where are you going, यहाँ जो वेयर है ये क्या है, ये प्रोनाउन है, कौन सा, ये रिलेटिव प्रोनाउन है, ये रिलेट कर रहा है दो वर्ड, दो सें, दो सेंटेंसेस को, दो क्लॉज को, सॉरी। I know मुझे पता है, वेयर आर यू गोइंग कि तुम कहाँ जा रहे हो, ठीक है, तो ये रिलेटिव प्रोनाउन होगा। व्हेन विल यू कम, तुम कब आओगे, व्हेन के बाद क्या आ गया, ये सीधा सीधा वर्ब आ गया, तो ये भी प्रोनाउन है, सॉरी ये प्रोनाउन नहीं है। व्हेन विल यू कम, ये समय पूछ रहा है, ये adjective, ये होगा एडवर्ब, ये एडवर्ब होगा, ठीक है। व्हेन विल यू कम मतलब कि तुम कब आओगे, तो टाइम बताएगा, तो यहाँ ये एडवर्ब है। You can come when you have time, यहाँ देखिए यहाँ प्रोनाउन होगा, तुम तब आ सकते हो जब तुम तुम्हारे पास समय हो। यहाँ पर ये रिलेटिव प्रोनाउन होगा क्योंकि ये रिलेट कर रहा है, यहाँ ये प्रश्न नहीं पूछ रहा, रिलेट कर रहा है।
What do you want pronoun है, डब्ल्यू एच के बाद डू आ गया, ठीक है, व्हाट के बाद क्या आ गया? डू आ गया, वर्ब आ गया। What truth is there in the story, यहाँ adjective है क्योंकि ट्रुथ क्या है? हमारा नाउन है, क्या सत्य है स्टोरी में। व्हाट के बाद नाउन आते ही adjective हो जाता है। Who doesn't teach you, ठीक है, अब यहाँ देखिए हु के बाद मैंने डज का यूज़ किया है और ये करेक्ट भी है। वो इसलिए करेक्ट है क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस में हम हु के साथ do, does और डिड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अफर्मेटिव में नहीं कर सकते, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना। यहाँ नॉट का यूज़ किया है, नेगेटिव में हम हु के साथ do, does और डिड का यूज़ करते हैं तो वो सही होता है। उसके बाद which of you is a doctor, which of you के बाद क्या आया? इज़ आया, यहाँ प्रोनाउन है। Which colour you want, which के बाद कलर आ गया, मतलब यहाँ क्या है? नाउन है, तो नाउन आते ही विच क्या हो जाएगा? adjective हो जाएगा। तो मुझे लगता है आपको समझ आया होगा। If you like my video then please subscribe my channel. Thank you very much.